जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, मंगल अभी वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश कर गए थे इस महीने की शुरुआत में, और अब जल्दी ही मंगल वक्री होने वाले हैं, यानी कि उल्टी चाल चलना शुरू करने वाले हैं। और मंगल का वक्रस्थ स्थिति में होना, उल्टी चाल चलना, कई तरह के परिवर्तन सभी राशि वाले जातकों के जीवन में लेकर आएगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए मंगल का वक्री होना किस तरह के बदलाव उनकी दिनचर्या में लेकर आएगा। अब देखिए, मंगल जो है वो 30 अक्टूबर को वक्री हो जाएंगे, यानी कि ये उल्टी चाल चलेंगे, उल्टी चाल चलते हुए ये प्रतीत होंगे। और उसके बाद ये नवंबर के महीने में 13 नवंबर को वक्री चाल चलते हुए ही दोबारा से वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अब इनका सीधी चाल चलना, फिर उल्टी चाल चलना, फिर दूसरी राशि में पहुंचना, वो कई तरह के परिवर्तन देगा। और उसके बाद ये 13 नवंबर से यहाँ वृषभ राशि में ही अगले दो महीने तक यही विराजमान होंगे। तो कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो उसके जो प्रभाव है वो बदल जाते हैं। अब शनि जो है मकर राशि में वक्रस्थ स्थिति में बैठे थे, लेकिन अब मार्गी हो चुके हैं। यहाँ शनि के साथ मंगल का षडाष्टक योग भी बन रहा है, जो और परिवर्तनों में और कई तरह के प्रभाव भी देगा। तो इनका जो वक्री होने का प्रभाव है, उसके बाद राशि बदलने का जो प्रभाव है, वो तुला राशि के लोगों पर किस तरह से होगा, चलिए जानते हैं इस वीडियो में हम विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। छोटा सा निवेदन और है, दूसरे चैनल हमारे AapkiAstrologer को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो तुला राशि के लोगों के लिए ये जो आ, मंगल हैं, आपके दूसरे भाव के स्वामी हैं, जो कि धन धन का भाव कहा जाता है, और साथ में ये सप्तम भाव पर शासन भी करते हैं, जो कि साझेदारी का भाव होता है। अब इनका जो गोचर है वो आपके नवम भाव में है, यानी आपके नवम भाव में ये मंगल जो है विराजमान है, और यही नवम भाव में अब ये वक्री होने वाले हैं। अब यहाँ नवम भाव भाग्य को दर्शाता है और इनका जो प्रभाव है वो काफी अच्छा प्रभाव तुला राशि के लोगों को देखने को मिलेगा। एक तो आप एक छोटी छोटी चीजें हैं जिनका आपको ध्यान रखना होगा। जब भी आप अपनी प्रतिक्रिया किसी बात पर देते हैं तो सबसे पहले उनकी बात को ध्यान से सुने। ऐसा नहीं कि थोड़ी सी बात सुन के आपने प्रतिक्रिया उस पर, यानी कोई टिप्पणी आपने उस पर दे दी है। पहले उनकी बात को अच्छे से सुने, समझें और उसके बाद आप कुछ बातें उनके लिए बोल सकते हैं। क्योंकि अगर आप जल्दबाजी में ऐसे कार्य करते हैं तो वो आपके लिए अच्छे नहीं रहेंगे, वो आपकी छवि को खराब करने की कोशिश कर सकते हैं।
तो ये आपके लिए सबसे फायदेमंद साबित होगा। सोच समझ कर किया गया कार्य, सोच समझ कर लिए गए निर्णय बहुत पावरफुल रहेंगे। अब बात करें प्रेम संबंध की, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो कि सिंगल हैं। सिंगल जातक जो लंबे समय से शादी के बंधन में बंधने के लिए इच्छुक थे, वो इस दौरान शादी के बंधन में बंध सकते हैं। जिन लोगों के विवाह प्रस्ताव नहीं आएंगे उनके विवाह प्रस्ताव आ सकते हैं, या आपका प्रस्ताव आ चुका है तो आपकी जो मैरिज डेट है वो फाइनल हो सकती है। बहुत तगड़ा योग बना हुआ है। तेरह नवंबर के बाद आप शादी के बंधन में बंध सकते हैं। प्रेम विवाह के मौके भी आपको मिलेंगे और कई जातक तो इस दौरान अपने साथी के साथ विदेश यात्रा पर भी जा सकते हैं, या फिर आप विदेश यात्रा जाने की योजना बना सकते हैं। तो ये समय मंगल आपके लिए यात्राओं का योग बना रहा है। मंगल को इस चीज के लिए बहुत जाना जाता है कि ये विदेश यात्रा कराते हैं, लंबी दूरी की यात्रा कराते हैं। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा मौका लेकर आया है और इस दौरान आपके लिए बहुत अच्छे योग हैं। जो आप कोशिश कर रहे हैं वो कोशिशें आपकी पूरी हो सकती हैं। अब यात्रा से जुड़े हुए देखिए खर्चे तो होंगे ही, जब आप लंबी यात्रा पर जाएंगे तो खर्चे तो होने ही होने हैं, लेकिन फिर भी आप एक दूसरे के साथ बहुत आनंद में समय बिताएंगे, एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा समय बिताएंगे। कार्य क्षेत्र पर भी मंगल का प्रभाव रहेगा। भाग्य भाव में ये बैठे हैं तो कुछ कामों में थोड़ी सी बाधा आ सकती है, कुछ कामों में थोड़ी चुनौतियां आ सकती हैं। जरूरी नहीं सारी चीजें एक जैसी होती हैं, लेकिन आप हर बाधा से बाहर निकल आएंगे और हर चुनौती को पार कर पाएंगे। विपरीत स्थितियां जब होती हैं तब बस अपने हौसले को आपको बनाए रखना है। जिस व्यक्ति में साहस है, जिस व्यक्ति में हौसला बना हुआ है, वो हर मुश्किल से मुश्किल स्थिति को पार कर लेता है। तो किसी भी चीज से आपको घबराना नहीं है, किसी भी चीज से टेंशन नहीं लेनी है, बस अपने काम पर फोकस रखना है, अपने काम पर आपको ध्यान देना है। और जितनी साहस के साथ आप काम करेंगे उतना ही आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, उतना ही ज्यादा अच्छा लाभ आपको देखने को मिलेगा। और क्योंकि भाग्य भाव में ये विराजमान है तो भाग्य सबसे अधिक प्रभावित होगा। मंगल से जुड़े हुए जितने भी चीजें हैं वहां आपको लाभ होगा। देखिए जिन युवा युवा हैं जो इस राशि के, उनके अंदर अगर जॉब प्राप्त नहीं है तो उनके मन में ये एक भय उनके मन में आ सकता है कि रोजगार लगेगा या नहीं, मेहनत आप कर रहे हैं लेकिन हम कामयाब होंगे या नहीं। इस भय से आपको दूर रहना है। इस भय को आने से कोई फायदा नहीं है, इस भय को आपको मिटाना है, पॉजिटिविटी रखनी है, साहस दिखाना है, तब आप कामयाबी भी पाएंगे, कामयाबी के शिखर पर भी आप पहुंचेंगे। आप लोगों के साथ अपने रिश्तों को मजबूत करेंगे। अगर आप किसी बिजनेस से जुड़े हुए हैं, कोई बिजनेस है आपका, कोई आप दुकानदारी करते हैं, तो आप रिश्तों को बहुत अच्छे से निभाएंगे, अपने कदमों को बढ़ता हुआ देखेंगे, आपके अंदर ऊर्जा आएगी। और इस समय जमीन खरीद फरोख्त का भी काम आप जो करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय बना हुआ है। और साथ में कुछ गुप्त समझौते कर सकते हैं आप, कुछ गुप्त डील भी आप कर सकते हैं। जो सरकारी योजनाओं से जुड़े हुए हैं, किसी तरह की ठेकेदारी लेते हैं, किसी तरह की डील फाइनलाइज करते हैं, तो उनके लिए ये समय बहुत अच्छा है। बड़ी अच्छी डील आपको मिलेंगी, बड़े अच्छे समझौते आप कर पाएंगे। सरकार से जुड़े हुए लोगों के लिए ये समय बहुत अच्छा रहेगा। अब शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, अगर आप शेयर मार्केट में आप पैसा लगाते हैं और ऐसी चीज़ों में पैसा लगाते हैं जैसे बैंकिंग में, बैंकिंग में सोना, चांदी या एनर्जी वाले क्षेत्र में आप पैसे लगाते हैं तो बहुत बड़े प्रॉफिट की तरफ आप जाने वाले हैं। बहुत बड़ा प्रॉफिट आपको हो सकता है। उन लोगों के लिए है जो इन काम से जुड़े हुए हैं। ऐसा नहीं वीडियो देखने के बाद आप काम में जुड़ें, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस चाहिए होता है शेयर मार्केट के लिए। तो आपको मुनाफा बहुत अच्छा मिलेगा, बेहतर विकल्प भी मिलेंगे, पहले से किए गए इन्वेस्टमेंट से लाभ भी होगा। अब हैं जो खुदरा व्यापारी हैं, रुई, अलसी, गेहूं, इलायची, मूंग दाल, पिस्ता या लाल चीजें, जो लाल चीजों का कार्य करते हैं, उनके दा, दामों में अचानक से तेजी आ जाएगी। और जो इस तरह का काम कर रहे हैं उनके लिए जबरदस्त योग बन जाएंगे पैसों को कई गुना करने के लिए। काम धंधा बहुत मजबूती से चलेगा, काम बड़ी तीव्र गति से चलेगा। इस, इस तरह के बिजनेस करने वाले लोगों को अच्छे लाभ की प्राप्तियां होंगी। तो इतना अच्छा ये समय है। शिक्षा की अगर मैं बात करूं कि शिक्षा के क्षेत्र में आपके लिए कैसा समय रहेगा, तो देखिए शिक्षा के क्षेत्र में भी ठीक ठाक समय रहेगा। बस अपनी एनर्जी को बरकरार रखें और अपने काम पर सबसे ज्यादा फोकस रखें। और उपाय जो मैं बताती हूँ, उपाय आप जरूर करने हैं। मंदिर में गुड़ और मूंगफली दोनों को मिठाई के रूप में आपको पैसे आ, आ, मंदिर में आपको ये चढ़ाना है हनुमान जी को। उसके बाद इसे आप सबको वितरित कर देंगे, प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे। ये एक उपाय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप मंगलवार के दिन ये कार्य कर सकते हैं या फिर शनिवार के दिन भी कर सकते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छे योग बनेंगे। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।